मैं आप लोगों से कुछ पूछना चाहूंगी हमारे प्रधानमंत्री मोधी जी ने मेरे पती को जेल पे डाल दिया क्या प्रधानमंत्री जी ने सही किया क्या आप सब मानते हैं कि केजरिवाल जी एक सचे देशभग और इमानदार इंसान है क्या आप मानते हैं कि केजरिवाल जी एक सचे देशभग और इमानदार इंसान है ये बीजेपी वाले ये कह रहे हैं कि केजरिवाल जी जेल में है इन्हें इस्तीफा देना चाहिए क्या केजरिवाल जी को इस्तीफा देना चाहिए क्या उनों यिस्तिफा देना चाहिए केज्रिवाल जी को इन्होंने गिरिफ्तार कर लिया आपके केज्रिवाल शेयर है शेयर यijn जादा दिन तक उनको जेल में नहीं रख पाएंगे करोड और लोगें को दिल में बसते हैं केज्रिवाल जिस बहादुरी और सहाथ से वो देश के लिए लड़ रहे हैं कभी कई बार मुझे लगता है कि अजादी की लड़ाई में वो एक freedom fighter थे जो देश के लिए लड़ते लड़ते शहीद हो गए इस जन में भी केजरिवाल जी को शायद भारत मा के संघर्ष के लिए भेजा है अब मैं आपको केजरिवाल जी का संदेश पढ़कर सुनाऊंगी मेरे प्यारे भारत वासियों जेल से आप सब अपने इस बेटे अपने भाई का प्रनाम स्विकार कीजिए मैं आज आपसे वोट नहीं मांग रहा आने वाले चुमनाओं में मैं आपसे किसी को हराने या जिताने की बात भी नहीं कर रहा आज मैं देश के 140 करोड लोगों को एक बड़ा भारत बनाने के लिए सिहोग मांता हूं 140 करोड भारतवासियों को एक नया भारत बनाने के लिए अवंत्रित करता हूं भारत एक महान देश है हमारी संस्कृति कई हजार वर्ष पुरानी है भगवान का दियस सब कुछ है भारत में फिर भी हम पिछडे क्यों है हमारे लोग अनपड क्यों है गरीब क्यों है मैं यहां जेल में हूँ यहां काफी समय सोचने के लिए मिलता है रात को तूट के नींद आती है भारत मा के लिए सोचता हूँ भारत मा बहुत दुखी है भारत मा दर्द में है दर्द से करा रही है जब महगाई की वज़े से लोगों को दो वक्त की रोटी नहीं नसीब नहीं होती तो भारत मा को बहुत दुख होता है जब भारत मा के बच्चों को अच्छी सिक्षा नहीं मिलती पिचतर साल बाद भी सही इलाज के बिना लोग मर जाते हैं तो भारतमा बेबस और लचार महसूस करती है जब देश के कई हिस्सों में लंबे लंबे पावर कट होते हैं सडके तूटी हैं 75 साल बाद भी हालत खराब है तो मां को बहुत भीड़ा होती है उस पर जब कुछ नेता सुभा शाम लच्छेधार भाशन देते हैं जोस्तों के साथ मिलकर देश लुटने में लगे हैं तो भारतमा को बहुत गुस्सा आता है ऐसे लोगों से भारतमा को सक्त नकुटत है आईए मिलकर एक नया भारत बनाते हैं 140 करोन लोगों के सपने का भारत एक ऐसा भारत जहां हर इंसान को भर पेट खाना मिलेगा हर हाथ को काम मिलेगा कोई बेरोजगार नहीं होगा कोई गरीब नहीं होगा कोई अनपढ नहीं होगा हर बच्चे को अच्छी सिख्षा मिलेगी चाहे वो अमीर का बच्चा हो या गरीब का हर भी मिमार को अच्छा इलाज मिलेगा चाए वो अमीर हो या गरी देश के कोने कोने में 24 घंटे विजली होगी देश के हर गाउं में शांदार सडके होगी एक ऐसा भारत होगा जो पूरे विश्व में सिक्षा का केंदर होगा जहां दुनिया भर के युगा पढ़ने के लिए आएंगे एक ऐसा भारत बनाएंगे जो साइन्स टेकनोलोजी में वर्ड लीडर होगा भारत के अध्यात्म को दुनिया के कोने कोने तक पहचाएंगे एक ऐसा भारत बनाएंगे जहां कोई उच नीच नहीं होगी नफरत नहीं होगी मार पीट नहीं होगी गाली गलोच नहीं होगी जहां सब को नयाय मिलेगा प्रेप और भायचारा होगा आज मैं देश के 140 करोड लोगों को ऐसा भारत बनाने के लिए आवहान करता हूँ यदि आप सब इंडिया गटबंदन को मौका देते हैं जिम्मेदारी सौपते हैं तो हम सब मिलकर ऐसे महान राश्र का निर्मान करेंगे केवल नाम में इंडिया गटबंदन नहीं है दिल में इंडिया है दिल में मैं इंडिया गटबंदन की ओर से आज 140 करोड लोगों भारत वासियों को 6 गारंटी देता हूँ पहली पूरे देश में 24 घंटे बिजली का इंतजाम करेंगे कहीं कोई पावर कट नहीं होगा मंजूर है दूसरा पूरे देश के गरीबों की बिजली फ्री करेंगे मंजूर है तीसरी हर गाउं और हर महले में शांदार सरकारी स्कूल बनाएंगे अब गरीबों और अमीरों के बच्चों को अच्छी और एक समान सिक्षा मिलेगी होना चाहिए चोथा हर गाउं और महले में महला क्लीनिक बनाएंगे हर जिले में शांदार मल्टी स्पेशलिटी सरकारी अस्पताल बनाएंगे देश के हर व्यक्ति के लिए शांदार और फ्री इलाज की विवस्था करेंगे मंजूर है पाच्वी किसानों को स्वामी नाथन आयोग के मताबिक सही फसलों पर MSP निधारित करके उनको फसलों के पूरे दाम दिलवाएंगे मंजूर है छेटी दिल्ली के लोगों ने 75 साल से अन्याए सहा है देश के अन्य राज्यों की तरह अपेक्षा उनके अधिकार बहुत कम है उनकी चुनी हुई सरकार पंगू है ये अन्याए हम समाप्त करेंगे दिल्ली वासियों को उनका हग दिलाएंगे दिल्ली को पून राज्ये का दज्जा दिलवाएंगे मंजूर है मैं आज ये अलान करने के लिए अपने सभी इंडिया गटबंदन के साथियों से मापी मांता हूं क्योंकि ये अलान करने के पहले मैंने उनसे उनकी अनुमती या सहमती नहीं ली जेल में हूं इसलिए सहमती लेना संभाव नहीं था उम्मीद करता हूं कि किसी को इस पर आपती नहीं होगी ये सभी छे कारंटी हम पाथ साल में पूरी करेंगे इसका पैसा कहां से आएगा इसकी पूरी प्लानिंग कर ली है मैं यहां जेल में स्वस्थ हूं पूरी उर्जा से भरा हूं इस गिरफ्तारी ने मेरे होंसलों को और मजबूत किया है आपकी दुआएं और आशिरवाद मुझे लगातार मिल रहे हैं उपर वाला मेरे साथ है जल्द भार आकर आपसे मिलता हूं आपका अर्विल सभी लोगों को सभी लोगों का आशिरवाद और प्यार भरपूर मिल रहा है मेरे पती को अपना ये आशिरवाद बनाए रखना भारत में ये ताना शाही नहीं चलेगे हम लड़ेंगे जीतेंगे अंत में मैं सभी लोगों इंडिया अलाइंस के लोगों का भी साथियों का तहे दिल से धन्यवाद करती हूं कि इस घड़ी में आप सब हमारे साथ खड़े हैं जै हिन